आज मैं फिर आपके पास एक नया टॉपिक लिख आया हूँ तो आज हम इसके बार में डीटेल में बात करेंगे आप लास्ट तक वीडियो को देखिएगा यहाँ बिल्कुल एलिमेंटरी पोर्शेस हम शुरुआत करेंगे और इसको काफी अच्छे लेवल बिले आने की कोशिश करेंगे तो यह जो टॉपिक है ना प्रोजेक्टाल मोशन इसकी डेफिनिशन से शुरुआत करते हैं बिसिकली प्रोजेक्टाल मोशन होता क्या है आप किसी भी बॉड़ी को अगर थ्रो करते हो अंडर ग्रेविटी फेक दो से ग्रेविटी में तो किसी बॉड़ी को अगर ग्रेविटी में आप फेक देते हो और फेकने के लिए आप जिस एंगल पर फेकते हो वो 90 नहीं होना चाहिए मेरी बात पिधान दीजेगा आप किसी body को अगर throw करते हो किसी भी body को other than 90 degree 90 के लाबा किसी angle पर throw कर दो तो ये जो motion आप देख रहे हो इस motion को कहा जाएगा projectile motion जैसे मैंने एक body ली और इसको throw कर दिया और इस बाद angle कितना नहीं होना चाहिए उसको कहा जाएगा projectile और इस projectile की motion का नाम हो जाएगा projectile motion ठीक है अब यहां एक बड़ा basic सा question आता है कि या फिर भई 90 degree से ऐसी कहला आई है इससे कैसी दुश्मनी है कि या 90 फिकेंगे तो projectile नहीं कहलाएगा आईए इस पर बात करते है अगर किसी body को आपने 90 पर छोड़ दिया या फेक दिया छोड़ दिया मतब बॉल लिया आपने और इसे छोड़ दिया तो बॉल कैसे move करेगी बॉल को ऐसा छोड़ा तो बॉल ऐसे move करेगी जैसे में ने बनाया या फिर बॉल लिया और ऐसे उछाओ दिया ऐसे उछाओ दिया तो बोड़ी इस तरह से मूप करेगी तो अगर किसी को 90 डिग्री पर ठेका जाता है तो उसको प्रोजेक्टाइल नहीं मांगते हैं उसका बड़ा बेसिक सा कारण है बेसिकली यह जो आप बड़ देख रहे हो ना प्रोजेक्टाइल मोशन यह basically it is a motion in two dimension हम किसी particle की two dimensional motion को प्रोजेक्टाइल कहते हैं और अगर आप उसको 90 डिग्री पर ठो कर रहे हो तो 90 डिग्री पर ठो करने पर उसकी motion two dimension नहीं होगी उसकी motion one dimension होगी और क्योंकि वो one dimension है इसके उसको प्रोजेक्टाइल मोशन में शामिल नहीं किया जाता है अब आते हैं प्रोजेक्टाइल की कुछ basic points पर basic points basic points प्रोजेक्टाइल के वो points है जिन पर आप ध्यान देकर पूरे topic को बहुत आसानी से समझ पा होगी लेकिन थोड़ास पर ध्यान देना है बहुत simple सी बात है जैसे for example मैंने एक oblique प्रोजेक्टाइल motion को consider किया है oblique मतब किसी angle पर horizontal surface से किसी body को throw किया और यह मालिक है यह x-axis होगी अपने पास यह y-axis यहां पर एक particle को यह अपना क्या होगा projectile अभी समझाय था जैसे मैं आपको तो यह जिस इस projectile को जिस angle पर throw किया जाता है इस angle को कहा जाता है angle of projection angle of projection अच्छा है जिस speed से इसको throw किया गया इसको कहा जाता है velocity of projection यू को क्या कहा जाएगा velocity of projection velocity of projection अच्छा अब दो elementary बाते होगे यह u होगे यह theta होगे अब यहाँ पर सबसे ज़रूरी बात है कि यहाँ पर acceleration यहाँ देखिए यह जो velocity है इस velocity के अगर आप पहले आप दो component कर लो एक आजाएगा u x जिसको कहा जाता है horizontal component u cos theta u का vertical y direction component इसको कहा जाता है vertical component u का जो y direction component है u sin theta एक horizontal direction में और एक vertical direction में further तो u k, u x और u y horizontal component है vertical component अच्छा आप आजाते है velocity होगी आपने पास velocity के तो component हो गया एंगिल हो गया further acceleration यहाँ पर acceleration ax का मतलब होता है acceleration along x axis तो acceleration आप जिसे Newton का आप second law basic जानते हो कि a costume ने पढ़ा force upon mass यानि कहीं पर भी constant mass के लिए अगर acceleration निकालना है तो formula होता है force divided by mass अच्छा आप x axis की बात करते हैं तो x axis में force along x axis upon m लेकिन मैं projector emotion की सबसे खास बात है कि इसमें केवल जो force लगता है वो लगता है केवल gravity का only gravity यानि जहाँ पहीं body होगी उसको केवल कौन सा force लगेगा उस पर लगेगा gravity का force लगेगा हर जगे केवल कौन सा force लगेगा gravity का और x direction में कोई force नहीं होता है क्योंकि भी दे कोई x direction में कोई force नहीं है तो यहाँ पर 0 upon m यानि 0 यानि हम फूरी projectile motion में x axis के long acceleration को कितरा मान के चलेंगे जीरो मान के चलेंगे अचा इसी तरीके से y direction में acceleration तो y direction में acceleration चलिए तो y direction का force upon mass आ जाएगा y direction का force अचा y direction में क्या रगता है y direction में लगेगा weight और weight किसके बराबर होता है mg के बराबर तो y direction में force यानि weight weight मतलब mg तो यह m से m cancel कर दिया तो बड़ा basic सा elementary portion आ गया कि projectile motion में x axis के long acceleration है उसको तो 0 मान के चलेंगे और जो y direction में acceleration है इसको g मानेंगे और खास बात कि जब हम इसको use करेंगे तो ay को minus मानेंगे minus को मानेंगे क्योंकि जो को सीधी इस बात है यह आपने plus y माना है और अगर आपने इसको plus y माना है तो weight या acceleration किस direction में है negative y direction में है तो हम जब इसको use करेंगे तो minus g use करेंगे और सबसे elementary बात बढ़ी देखो projectile motion two dimension है two dimension क्यों है चोंकि इसकी velocity के दो component हो गए UX क्या करेगा UX इसको x direction में लेके चलेगा y direction वाला component particle कहां लेके जाएगा उपर लेके जाएगा तो particle एक साथ दो काम कर रहा है देखो x में भी बढ़ेगा और y में भी बढ़ेगा लेकिन सबसे important है यहां पर नहां देना कि जब particle अपने सबसे highest point पर सबसे उचे वाले point पर पहुंचेगा तो यहां पर particle आगे तो बढ़ेगा लेकिन उपर नहीं जाएगा देखो यहां नहां देना जो सबसे highest point है यहां particle आगे तो जाएगा देखे इससे उपर नहीं जा रहा है और उपर ले जाने का काम किसका था y component of velocity का particle यहाँ उपर नहीं जा रहा है यानि highest point पर velocity का y component vertical component कितना हो जाता है 0 यह बहुत important point है इससे related to derivation है उनमें हम इसका basically use करेंगे कि जब particle highest point पर होगा तो highest point पर particle की velocity 0 नहीं होगी particle चल रहा है लेकिन particle का कौन सा component 0 होगा y component, vertical component यहाँ पर कितना माना जाएगा, 0 अब हम बात करते हैं related motion में time of flight की basically time of flight होता क्या है जैसे for example, एक मैंने particle लिया और उसको throw किया तो particle यहाँ से throw किया गया यह वापस आते है पूरी motion को complete करके जब ground पर वापस आता है, यहाँ से throw किया, जहाँ से motion शुरू ही पूरे time यह flight करता रहा और जब finally ground से टकराया तो यहाँ से यहाँ तक का total इसका motion का जो duration है उस duration को कहा जाता है time of flight, basically पूरे time उड़ते रहने का समय, ऐसा बोल सकते हैं अब time of flight निकालेंगे कैसे तो time of flight निकालने के लिए जो हमने basic use किया सा, उसलिकर ज़र्दी से use करते हैं, यहाँ पर O से A और B तो यहाँ पर जो project time motion होती है तो यहाँ पर O से A और A से B यह जो पूरी motion है यह symmetric होती है, यहाँ जैसा motion होता है O से A तक, जितना time लगता है O से A तक जाने में उतना ही time लगता है A से B तक अच्छा time of flight क्या है? time of flight है O से B तक का time और O से B तक का time निकालने के लिए हम लोग क्या करते हैं? पहले time निकाल लेते हैं O से A तक का अब क्योंकि यह time और यह time सेम है जैसे for example, यहाँ पर अगर time लगा अपने को T तो यहाँ भी time T लगेगा तो हम यहाँ से यहाँ तक का time निकालते हैं और फिर क्या करते हैं? उसका just double कर देते हैं यानि O से तक का time time है और अगर इसका double कर दिया तो यहाँ से यहाँ तक हो गया time वीज़िए कैसे निकालेंगे देखो? बिल्कुल basic सा यह हो गया पार्टिकल को थ्रो किया velocity of projection, angle, दो component x direction में, y direction में और जब यह move करेगा तो highest point पर height सबसे ज़्यादा height पर इसका vertical component कितना हो जाएगा? 0 तो हम consider करेंगे its motion of particle along y axis consider motion along y axis motion of particle along y axis कहां से कहां तक? o से a तक तो o पर word पर direction velocity कितनी है? equation v equals to u plus a t क्योंकि हम बात कर रहे हैं y direction में तो y direction में इसका सब एक्सम सब के y रखा देते हैं अब vy a point पर vy कितना हो गया? 0, u y की value कितनी हो गई? u sin theta ay कितना हो गया? minus g minus का कारण भी बताया था मैंने आपको ति यहाँ पर acceleration कहां पर होता है? vertically downward होता है minus y direction में इसलिए अच्छा इसको solve किया gt को धर ले अब तो gt हो गया u sin theta p हो गया u sin theta point g और time of flight आवि मैंने बताया था है time of flight का मतब t कौन से time निकला यहाँ से यहाँ तक का? और time of flight का मतब हो जाता है जिस इसका double तो t रिखला आपने पास u sin theta point g तो time of flight इसका double हो जाएगा double का मतब t equals to till you sign theta point g तो this is the time of flight for this type of projectile motion अब हम इसके second topic को बात करेंगे इसका नाव है maximum height देखो maximum height होता क्या है जैसे आपने किसी projectile में projectile को थो किया तो यह body move करेगी एक परदवर पास पर move करेगी तो यह अपने पास पर जहाँ पर सबसे जादा height पर होती है तो इस height को कहा जाता है maximum height literal meaning है maximum height का मता हो गया सबसे उचा point तो इस height को कहा जाता है maximum height और इसका एक और नाम भी है इसको vertical range भी कहा जाता है range भी दो होती है एक vertical और एक horizontal horizontal range की बात हम next topic पर भी करेंगे यह maximum height कहलाएगा और maximum height या इसका दूसरे नाम है vertical range तो देखिए अब हम सीखेंगे vertical range या maximum height कैसे निकालते हैं परिका वो ही कि हम लोग क्या करेंगे O से A तक की y direction की motion को consider करेंगे y direction की motion consider करते हैं यारि कहां से कहां तक O से A तक क्योंकि A पर point कैसा है अपनी सबसे ज़्यादा height पर है maximum height पर है तो consider motion of particle along y axis और कहां से कहां from O to A अब यहां पर use करेंगे हम लोग third equation of motion third equation of motion सबको मालूम है v square equals to u square plus 2as अच्छा हम बात किसकी कर रहे हैं हम बात कर रहे हैं y direction में motion की तो सबके suffix में मैंने y लगा दिया a point पर v y यानि vertical component कितना होता है zero हो जाता है u y की value कितनी होती है u sin theta तो यह हो गया u square sin square theta 2 2 के जगे 2 लगा दिया अच्छा a y acceleration along y axis हम बात कर चुके हैं कि acceleration along y axis a y कितना होगा minus का g minus फिर समाझ लेते हैं minus इसलिए क्योंकि बड़करी downward है और h की value h plus क्योंकि उपर के तरफ move कर दें now this is positive y axis इसको आप सौल को 0 equals to u square sin square theta plus 2 minus g h इसको minus वाली term को इधर लेहो तो minus वाली term कैसे हो जाएकि plus हो जाएगी तो 2g h किसके बराबर आगया u square sin square theta अच्छा यहां से h कितना हो गया h आगया u square sin square theta divided by 2g तो u square sin square theta upon 2g यह term पर पर पास क्या कहलाएगी maximum height या फिर इसी का दूसरा नाव क्या हो जाएगा vertical range vertical range अब प्रोजेकर motion के थर्ड टॉपिक पर हम रोग आते हैं जिसको कहा जाता है horizontal range horizontal range क्या होता है कि जैसे आपने क्या क्या एक ये ज्गेटर को थ्रोग चिया तो जब थ्रोग चिया तो maximum जितना horizontal distance कवर करता है उस horizontal distance को गा जाता है range जैसे पारड़ पर यहां सा आपमे थ्रोग चिया और थ्रोग तर्ड़ करते पर पारड़ फ्लाइट करके यहां पर गिरा, तो maximum कितना horizontal distance cover किया उसने O से शूरू किया था और maximum कहां तक गया, B तक गया तो O से B तक का जो horizontal distance है, इस distance को कहा जाता है horizontal range, range का मतलब है x या horizontal direction में travel किया गया maximum distance, इसको कैसे solve करेंगे क्योंकि इस बार हमें बात करनी है x-axis में तो इस बार हम लिखेंगे motion यह हम consider करेंगे motion along x-axis और कहां से कहां तक o से b तक अच्छा o से b तक आप जहाने कोगे कि यहां से o से b तक अगर चलते हैं तो time कितना तहलाएगा यह time होने सीखा था o से b तक का जो time है वो है time of flight ठीक है तो consider motion along x-axis और कहां से कहां from o to b आप जानते हूं second equation of motion s equals to ut plus half a t square s equals to ut plus half a t square लेकिन हम बात कर रहे हैं x-axis में motion की तो सबके suffix में मैंने x लगा दिया ठीक है अच्छा s, x का मतलब हो जाएगा कि distance कितनी हो गई r हो गई u x small t की जगए time of flight half अच्छा हम लोग शुरू में बिल्कुल बात कर चुके थे इसको ध्यान दिजेगा इस topicable को initial level पर कि projectile motion में x direction में कोई force नहीं होता है इसलिए x direction में कोई acceleration भी नहीं होगा तो x की बेली कितनी लगा देंगे 0 लगा देंगे तो यह term to pull cancel होगी अपने पास यह term cancel out होगी तो यहाँ पर r किसके बराबर आ गया u x into t u x मतलब u cos theta u x मतलब क्या पढ़ा था हम उपसके दो component पर देथा हम को लोग ने एक u x पढ़ा था और एक क्या पढ़ा था हम लोगों ने एक u y पढ़ा था u x की बेली कितनी थी u cos theta तो u x हो गया u cos theta और time of flight क्या पढ़ा था 2 u sin theta upon g तो time of flight लगा दिया अब इस condition में u और u को multiply करा तो u square हो गया और क्या क्या बचा देखो धहां से देखो u अलग हटा दिया यह वाला u अलग हटा दिया क्या बचा 2 sin theta cos theta 2 sin theta cos theta और 2 sin theta cos theta किसका formula होता है यह होता है sin 2 theta तो u square upon g और u square के साथ यह जो bracket है यह बनके sin 2 theta तो range का formula आ गया u square sin 2 theta upon g तो इस वीडियो में मैंने आपको तीन चीज़े बताई सबसे पहले क्या सीखा हम लोगो ने सबसे पहले सीखा elementary portion उसके बाद इसके basic सीखे और आपको मैंने तीन portion बताए time of flight maximum height and range ठीक है